आपके साथ नवजोत रंधावा। चक्रव्यूह में chidambaram, और यही हम आपको बता रहे हैं क्योंकि रात भर सीबीआई हेडक्वार्टर में ही रात कटी है। p chidambaram की तमाम सवालों के जवाब देते रहे, कहते रहे कि उनका कहीं पर किसी से कोई लेना देना नहीं है। सीबीआई सवाल दागती रही, chidambaram हर सवाल का जवाब ना में देते रहे। अशोक सिंघल सीबीआई हेडक्वार्टर के बाहर से हमारे साथ रहेंगे और घर पर किस तरह की हलचल है, क्योंकि जोरबाग में p chidambaram का घर है, वहीं से जहां से गिरफ्तारी हुई, जहां पर अब से कुछ ही क्षणों बाद बेटे karti chidambaram भी पहुंचने वाले हैं। जितेंद्र बहादुर सिंह हमारे साथ वहां से जुड़े रहेंगे। लेकिन इस बीच ये भी बता दें कि सीबीआई के शिकंजे में बुरे फंस चुके हैं chidambaram. आप ये भी जानना चाहते होंगे कि आखिर किस केस में chidambaram पर किस शिकंजा कसा है, तो चलिए हम आपको बताते हैं पूरी कहानी।
पलानीअप्पन chidambaram, जिन्हें लोग p chidambaram के नाम से ही ज्यादा जानते हैं, मई 2014 तक देश के सबसे कद्दावर नेताओं के तौर पर पहचान थी। वित्त मंत्री की कुर्सी पर काबिज थे, लेकिन एक आज की भी तारीख है जब उसी chidambaram को सीबीआई मुख्यालय दफ्तर के लॉकअप में रात गुजारनी पड़ी। सवाल है कि आखिर ऐसा क्या मामला है जिसमें देश की अहम जांच एजेंसियां chidambaram के पीछे पड़ी थी। तो केस की शुरुआत 2007 से शुरू होती है, जब आईएनएक्स मीडिया को 305 करोड़ रुपए का विदेशी निवेश मिला था। आरोप यह है कि इस विदेशी निवेश को अवैध तरीके से मंजूरी दी गई थी। इस मामले में जब आईएनएक्स मीडिया के प्रमोटर इंद्राणी मुखर्जी और उनके पति पीटर मुखर्जी से प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने पूछताछ की, तब p chidambaram का नाम पहली बार सामने आया। 15 मई 2017 को सीबीआई ने एफआईपीबी की मंजूरी में अनियमितताओं के चलते पहली एफआईआर दर्ज की थी। एफआईआर में कहा गया था कि 2007 में 305 करोड़ रुपए का विदेशी निवेश पाने के लिए एफआईपीबी की मंजूरी में अनियमितता बरती गई थी। इस विदेशी निवेश से जिन कंपनियों को फायदा हुआ उन्हें chidambaram के सांसद बेटे कार्ति चलाते हैं। जिस समय विदेशी निवेश को एफआईपीबी की मंजूरी मिली उस वक्त p chidambaram वित्त मंत्री थे। उन पर ही विदेशी निवेश की मंजूरी दिलवाने का आरोप है। आईएनएक्स मीडिया मामले में chidambaram पर भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप है। सीबीआई ने आरोप लगाया है कि karti chidambaram की एक कंपनी में इंद्राणी और पीटर मुखर्जी के आईएनएक्स मीडिया हाउस से फंड ट्रांसफर हुआ था। 2018 में प्रवर्तन निदेशालय ने भी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में केस दर्ज किया।
हालांकि चिदंबरम अब भी यही कह रहे हैं कि सब कुछ साजिश के तहत हो रहा है।
The FIR recorded by the CBI does not impute to me any wrongdoing. Yet there is a widespread impression that grave offences have been committed and my son and I have committed those offences. Nothing can be further from the truth. These are lies spread by pathological liars.
Chidambaram की सफाई सीबीआई को रास नहीं आई। हालांकि 2018 की एक चुनावी रैली में खुद प्रधानमंत्री ने कहा था कि गिरफ्तारी के फंदे से चिदंबरम ज्यादा वक्त तक दूर नहीं रह पाएंगे।
हर बार कोर्ट में जाकर के गिड़गिड़ाते हैं, अगली डेट दे दो, अगली डेट दे दो। और कोर्ट सरकार को कहती है कि फलानी तारीख तक उनको अरेस्ट नहीं कर सकते। फिर दोबारा जाते हैं, फिर कोर्ट कहती है फलानी तारीख तक अरेस्ट नहीं कर सकते हो। अरे कितने दिन तक कोर्ट से मदद लेते रहोगे? एक दिन न्याय निकलने वाला है और तुम भी जेल के सलाखों के पीछे हो गए।
चिदंबरम की गिरफ्तारी के बाद पहले ही सियासत से रसातल में जा चुकी कांग्रेस के लिए ये बड़ी फजीहत की घड़ी है, जिससे छुटकारा पाना उनके लिए आसान नहीं होगा।
बुधवार दिन भर हाई वोल्टेज ड्रामा चला। उसके बाद रात को आते आते सीबीआई दफ्तर के बाहर ये घेराबंदी की तस्वीर बहुत कुछ कहती है। मामला कानूनी है मगर सियासी भी है और जैसे ही कांग्रेस को लगा कि उसकी छवि पर बट्टा लग रहा है तो उसने नाक और साख की इस लड़ाई में अपनी रणनीति बदली। मगर एक बार फिर भ्रष्टाचार को लेके सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच वाक्य युद्ध छिड़ गया है और आने वाले दिनों में आरोप प्रत्यारोप का ये खेल चलता रहेगा।
INX media case में फर्जीवाड़े की जांच सीबीआई और ईडी कर रही है, जिसमें पिता पुत्र दोनों बुरी तरह से फंसते दिखाई दे रहे हैं। मौसमी सिंह, मुनीश चंद्र पांडे और अशोक सिंघल के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, आज तक।
और चलिए अब आपको 9 साल पहले का एक विचित्र संयोग भी हम दिखा देते हैं। 25 जुलाई 2010 को जब p chidambaram गृह मंत्री थे तब अमित शाह को गिरफ्तार किया गया था और अब यानी कि 21 अगस्त 2019 कल की तारीख p chidambaram गिरफ्तार हुए हैं, गृह मंत्री अमित शाह हैं।
हालांकि पूरे मामले को लेकर सियासत अपनी जगह है, लेकिन तथ्य जो कि सीबीआई के पास है उसी को लेकर चर्चा भी चल रही है। अशोक सिंघल, जितेंद्र बहादुर सिंह दोनों हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अशोक, सीबीआई तथ्यों के आधार पर सवाल जवाब कर रही है जिसका जवाब chidambaram दे रहे हैं, लेकिन इस बीच सियासत भी अपनी जगह है। राहुल गांधी हो, प्रियंका गांधी हो, ट्विटर के जरिए या फिर सामने आकर लगातार ये बात कह रहे हैं कि उनकी छवि यानी कि chidambaram की छवि को खराब करने की कोशिश हो रही है। दूसरी बात, सियासत से प्रेरित है ये पूरा मामला, ऐसा उनका आरोप है।
बिल्कुल, कांग्रेस ने तो कल राहुल गांधी हो या प्रियंका गांधी हो या कांग्रेस के दूसरे नेता, तमाम लोगों ने ये आरोप लगाया कि क्योंकि नाकामियों को सरकार की हम लोग उजागर कर रहे थे इसलिए टारगेट किया जा रहा है chidambaram को, लेकिन हम झुकने वाले नहीं, हम लोग लड़ाई लड़ेंगे और ये सारा पॉलिटिकल वेंडेटा है, पॉलिटिकली मोटिवेटेड है पूरा मामला। तमाम ये आरोप कल कांग्रेस की तरफ से आए थे और कांग्रेस chidambaram के साथ खड़ी दिखाई दी थी। जैसे ही ये मामला सीबीआई ने और ईडी ने टेकअप किया, उसके बाद आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जा रही है। रणदीप सिंह सुरजेवाला 10 बजे कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। कल शाम को 8:10 पर कपिल सिब्बल, सलमान खुर्शीद, गुलाम नबी आज़ाद, तमाम बड़े नेता, मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस मुख्यालय में मौजूद थे। जब chidambaram भी वो अचानक आए और प्रेस कॉन्फ्रेंस की और सब कहा कि हम लोग कानून से भाग रहे हैं, कानून का संरक्षण ले रहे हैं, कानून से न्याय मांग रहे हैं और हम भाग नहीं रहे हैं, तमाम आरोप गलत है। लेकिन बीजेपी और सरकार जो है पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, पूरा मामला जानबूझ के राजनीतिक साजिश के तहत उनको फंसाया जा रहा है। ये तमाम कांग्रेस की तरफ से हुआ और ये मामला आगे चलेगा भी। बीजेपी कह रही है कि तमाम सबूत हैं सीबीआई और ईडी के पास chidambaram की इन्वॉल्वमेंट को लेकर, उनके बेटे की इन्वॉल्वमेंट को लेकर, जिस ढंग से विदेशी फंडिंग हुई, विदेशी इन्वेस्टमेंट हुआ और उनका जो ट्रस्ट था उसमें पैसे ट्रांसफर हुए और सेल कंपनियां बनी। तमाम बीजेपी का ये प्ली है, तमाम प्रवक्ता बीजेपी की तरफ से आ गया है, तमाम नेताओं ने ये पक्ष रखा बीजेपी और सरकार की तरफ से, लेकिन कांग्रेस इसको पूरी सियासी रंग देने की कोशिश कर रही है और कांग्रेस का यही आरोप कि बीजेपी और सरकार की तरफ से ये पूरा राजनीतिक साजिश है chidambaram के खिलाफ।
जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है कांग्रेस इसको इसी एंगल से देखेगी और कहेगी कि ये सिर्फ और सिर्फ एक सियासी साजिश है, लेकिन तथ्य अपनी जगह है और वो सबूत जिसका जिक्र जितेंद्र बहादुर सिंह भी कर रहे थे, क्योंकि ईडी के पास भी है और सीबीआई के पास भी है, जिसमें चाहे वो शेल कंपनियां हो या फिर उस पैसे का आदान प्रदान हो, और उसी के आधार पर आगे पूछताछ होगी। जितेंद्र बहादुर सिंह।
बिल्कुल, जिस तरीके से सबूत सीबीआई और ईडी ये दावा कर रही है कि उनके पास इस वक्त मौजूद हैं chidambaram के खिलाफ, क्योंकि सीबीआई का ये कहना है कि उनके पास जो सबूत हैं, चाहे वो आईएनएक्स मीडिया को लेकर के हो या एयरसेल मैक्सिस डील का मामला हो या फिर सेल कंपनियां जो बनाई गई हैं। ईडी के सूत्रों ने यह जानकारी दी है कि किस तरीके से जो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड है उसकी जो एक कंपनी है उसके जरिए पैसा chidambaram के बेटे karti chidambaram के खातों में आए हैं और उस पैसे को किस तरीके से विदेशों में इन्वेस्ट किया गया है। इसके अलावा जानकारी यह है कि ब्रिटेन, स्पेन, सिंगापुर अलग अलग जगहों पर भी पैसे ये जमा किए गए हैं। तो इस तरीके की जानकारी ईडी और सीबीआई के पास इस वक्त मौजूद है, पुख्ता सबूत भी हैं ईडी और सीबीआई के पास। इसी के आधार पर सीबीआई ने जो गिरफ्तारी की है उसको ये लगता है कि अगर इन सबूतों के साथ chidambaram से पूछताछ की जाएगी तो अभी तक जो वो बचते हुए नजर आ रहे थे उनके सामने पूरे तथ्य रखे जाएंगे और उन तथ्यों के आधार पर उनके आमना सामना होगा, तभी वो साफ तरीके से ये बताएंगे कि किस तरीके से उनका इन्वॉल्वमेंट था। जहां तक जानकारी यह है कि उनके समय में FIPB के जो नियम थे, विदेशों में जो पैसा इन्वेस्ट करने की बात थी या फिर FDI के जरिए जो पैसे आने का तरीका था, उन तमाम चीज़ों में चेंजेज भी किए गए थे, जिससे कि उनसे जुड़ी हुई या फिर उनके बेटे से जुड़ी हुई जो कंपनियां हैं उनको फायदा पहुंचे। तो इन ऐसी जानकारियां इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट और सीबीआई के पास इस वक्त मौजूद हैं, जिसके आधार पर वो पूछताछ करके chidambaram से सारी जानकारी उगलवाना चाहती हैं।
बिल्कुल, तमाम ऐसे सवाल जैसे आईएनएक्स मीडिया मामले में घोटाले में आपका क्या रोल है, किस तरीके से ट्रांजैक्शन हुआ, आपके मंत्री रहते हुए यूपी 2 में किस तरह के नियमों में बदलाव किया गया, कितना फायदा बेटे को पहुंचाया गया, अगर आप बेगुनाह हैं तो भागते क्यों रहे, कहां पर रहे, क्या कांग्रेस पार्टी आपकी मदद कर रही थी, ये तमाम ऐसे सवाल हैं जिसको लेकर रात भर सीबीआई chidambaram से बातचीत करती रही और chidambaram ने अपना जवाब रखा। अब हम आपको दिखाते हैं कि कल देर रात कैसे दिल्ली में chidambaram को लेकर हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ। 27 घंटे तक लापता रहने के बाद p chidambaram अचानक कल रात 8:10 पर कांग्रेस के दफ्तर में दिखाई दिए, जब वहां अचानक से गहमा-गहमी बढ़ गई। 8:12 पर chidambaram कांग्रेस के बड़े वकीलों के साथ दफ्तर में बैठे थे और एक तरफ कपिल सिब्बल, दूसरी तरफ अभिषेक मनु सिंघवी, पूर्व विदेश मंत्री सलमान खुर्शीद और राज्यसभा के तमाम सदस्य भी थे। और इधर chidambaram प्रेस कॉन्फ्रेंस करने बैठे थे और उधर 8:16 की बात है जब सीबीआई की टीम कांग्रेस मुख्यालय के लिए रवाना हो गई थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद दफ्तर से निकले थे chidambaram. ये 8:25 का वक्त था। ठीक 8:35 यानी कि 10 मिनट बाद सीबीआई की टीम कांग्रेस मुख्यालय में पहुंचती है। उसके बाद 8:39 का वक्त जब chidambaram जोरबाग स्थित अपने घर पर पहुंचते हैं, यानी कि कांग्रेस दफ्तर से सीधा वहां पहुंचे। 8:50 सीबीआई की टीम chidambaram के घर के बाहर मौजूद थी और घर कौन सा, जोरबाग का घर, और उसके ठीक बाहर सीबीआई की टीम। गेट नहीं खुला तो दीवार फांद कर अंदर चली गई सीबीआई की टीम और वक्त था 8:55 का। 9:03 सीबीआई ने दिल्ली पुलिस की मदद मांगी। सीबीआई की टीम वहां पर मौजूद थी, गेट खुलवाने की कोशिश की गई, जब गेट नहीं खुला तो दिल्ली पुलिस की मदद मांगी गई और 9:05 पर दिल्ली पुलिस की टीम chidambaram के घर के बाहर यानी कि जोरबाग के घर के बाहर पहुंच गई और ठीक 9:40 पर करीब 29 घंटे बाद chidambaram की गिरफ्तारी मुमकिन हुई। तो chidambaram को लेकर सीबीआई की टीम घर से निकली और ये वक्त था 9:40 का। ठीक 9:46 कांग्रेस समर्थकों का हंगामा शुरू हुआ। सीबीआई की टीम को जाने से रोकने की कोशिश भी की गई। chidambaram को लेकर सीबीआई की टीम अपने दफ्तर पर पहुंची और ये वक्त था 9:54 का। टाइमलाइन के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं कि किस किस वक्त क्या क्या हुआ।
कब प्रेस कॉन्फ्रेंस की chidambaram ने, कब वो अपने घर पर पहुंचे और कब सीबीआई की टीम वहां पर पहुंची और फिर उसके बाद उनकी गिरफ्तारी हुई। p chidambaram भ्रष्टाचार के मामले में गिरफ्तार होने वाले पहले पूर्व गृह मंत्री बन गए। आइए हम आपको ये भी दिखाते हैं कि कैसे तमिलनाडु से सांसद बनकर वित्त मंत्री, गृह मंत्री का पद संभालने वाले chidambaram का राजनीतिक सफर कैसा रहा।
लोकसभा सांसद, वित्त मंत्री, गृह मंत्री से लेकर p chidambaram ने अपने राजनीतिक सफर में कई अहम पदों की जिम्मेदारी संभाली। तमिलनाडु की शिवगंगा सीट से लोकसभा का चुनाव जीतकर p chidambaram ने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की और फिर दिल्ली के सियासी गलियारों तक का सफर तय किया। p chidambaram के सियासी सफर की शुरुआत साल 1984 से हुई, जब वो शिवगंगा लोकसभा सीट से सांसद बने। 21 सितंबर 1985 को उन्हें राजीव गांधी सरकार में उप मंत्री का पद मिला और वाणिज्य के साथ कार्मिक मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंपी गई। साल 1986 में राजीव गांधी सरकार में p chidambaram का कद बढ़ा और वो कार्मिक जन शिकायत और पेंशन के राज्य मंत्री बनाए गए। धीरे धीरे p chidambaram की राजनीतिक हैसियत बढ़ती चली गई। उनकी सादगी और राजनीतिक समझ के चलते उनका पॉलिटिकल ग्राफ ऊपर चढ़ता गया। साल 1986 के अक्टूबर महीने में ही वो गृह मंत्रालय में आंतरिक सुरक्षा के राज्य मंत्री बन गए। जून 1991 में नरसिम्हा राव सरकार में भी p chidambaram को वाणिज्य मंत्रालय में स्वतंत्र प्रभार के राज्य मंत्री की जिम्मेदारी मिली। 1992 तक वो इस पद पर रहे। साल 1995 से लेकर 1996 तक दोबारा उन्हें इस पद की जिम्मेदारी सौंपी गई। इसके बाद एक दौर वो भी आया जब साल 1996 में p chidambaram ने कांग्रेस पार्टी छोड़कर तमिल मनीला कांग्रेस ज्वाइन की। इसी साल हुए आम चुनावों में तमिल मनीला कांग्रेस की गठबंधन की सरकार में p chidambaram पहली बार वित्त मंत्री बने। साल 2001 में p chidambaram ने तमिल मनीला कांग्रेस पार्टी छोड़ी और कांग्रेस जननायक पेरावई नाम से अपनी खुद की पार्टी बनाई। साल 2004 में chidambaram ने अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय कर लिया और इसी साल सत्ता में आई यूपीए की मनमोहन सरकार में वित्त मंत्री बने। 30 नवंबर 2008 को मुंबई हमले के बाद यूपीए में गृह मंत्री का पद संभाल रहे शिवराज पाटिल को इस्तीफा देना पड़ा और गृह मंत्री का पद p chidambaram की झोली में आया। साल 2009 में हुए लोकसभा चुनाव में chidambaram शिवगंगा सीट से लोकसभा के सांसद चुने गए और गृह मंत्री के पद पर बने रहे। अब आईएनएक्स मीडिया घोटाले में गिरफ्तारी के बाद वो ऐसे पहले पूर्व गृह मंत्री बन गए हैं जो भ्रष्टाचार के किसी मामले में गिरफ्तार हुए हैं।
देश के पूर्व वित्त मंत्री, देश के पूर्व गृह मंत्री p chidambaram की जिस तरह से आज हुई है गिरफ्तारी, अब उसको लेकर कांग्रेस पार्टी अग्रेसिव तरीके से आगे बढ़ेगी और इस पूरे मामले पर मोदी सरकार को घेरने की कोशिश की जाएगी। आपको बता दें, तमिलनाडु के श्रीगंगानगर से 1984 में अपने करियर की शुरुआत p chidambaram की ओर से लोकसभा में दस्तक के साथ की गई और उसी के बाद उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। लगातार कांग्रेस पार्टी की जब जब सरकार बनी उनका कद भी उसी के हिसाब से मंत्रिमंडल में बढ़ता हुआ चला गया। लेकिन इस बार मोदी सरकार के रहते उनकी मुश्किलें कई ज्यादा बढ़ चुकी हैं, क्योंकि एक तरफ पिछले ही साल उनके बेटे karti chidambaram की गिरफ्तारी और उसके बाद आज p chidambaram की गिरफ्तारी। अब फिलहाल सीबीआई की ओर से तैयार सवालों की फहरिस्त का जवाब p chidambaram कैसे देते हैं और सीबीआई किन किन सवालों का जवाब उनसे ले पाती है, इस पर बनी रहेगी आज तक की नजर। कैमरा पर्सन संदीप तिवारी के साथ चित्रा त्रिपाठी, आज तक, दिल्ली।
तो 95 मिनट का पॉलिट।